नमस्कार, आप देख रहे हैं Newsplus24, मैं हूं विवेक निराला, हाजिर हूं सनसनीखेज खबर को लेकर। जम्मू कश्मीर में हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकियों के साथ पकड़े गए पुलिस ऑफिसर दविंदर सिंह से राष्ट्रीय जांच एजेंसी लगातार पूछताछ कर रही है। इस दौरान कई हैरान कर देने वाली जानकारी सामने आई है। सूत्रों के मुताबिक दविंदर ने आतंकियों को पनाह देने के लिए तीन अलग-अलग घर बना रखे थे। इसी सिलसिले में बुधवार को श्रीनगर में कई इलाकों में छापेमारी की गई। एनआईए के बड़े अधिकारी आज श्रीनगर से दिल्ली लौट आए हैं, लेकिन एनआईए की पांच सदस्यीय टीम अभी भी श्रीनगर में ही आगे की पड़ताल के लिए रहेगी। दविंदर को अभी तक दिल्ली नहीं लाया गया है। सूत्रों के मुताबिक दविंदर ने न सिर्फ अपने श्रीनगर के इंदिरा नगर के घर पर आतंकियों के रहने का इंतजाम किया था, बल्कि चांदपोरा और सनत नगर इलाकों में भी उसने रहने की व्यवस्था की थी। आरोप है कि ये घर निर्दोष लोगों को आतंकवाद के मामले में फंसाकर उससे लिए पैसे से बनाए गए थे। इसके अलावा दविंदर आतंकियों को छुपाने के लिए गुलशन नगर में एक डॉक्टर का भी घर इस्तेमाल किया करता था। इसी जगह उसने हिजबुल कमांडर नवीद समेत कई आतंकियों को ठहराया था। सूत्रों के हवाले से यह भी पता चला है कि साल उन्नीस सौ संतानवे में दविंदर ने अमूल बटर का एक ट्रक चोरी किया था। ये ट्रक उस वक्त जम्मू कश्मीर के उप मुख्यमंत्री रहे गुलाम मोहिद्दीन शाह के परिवार का था। इस सिलसिले में केस भी दर्ज हुआ, लेकिन उस वक्त DspDavinarsingh के बॉस रहे एक अधिकारी ने उसे बचा लिया। दविंदर सिंह को पैसे लेकर एक और खुलासा सामने आया है। जी हां, उन्नीस सौ बानवे में दक्षिण कश्मीर में ट्रक में ड्रग्स की खेप बरामद करने के साथ तस्कर भी पकड़ा गया था। आरोप है कि बाद में पैसे लेकर उसने मामला खत्म कर दिया और ड्रग्स भी बेच डाली। इस मामले की जांच हुई और दविंदर को सस्पेंड भी कर दिया गया। बाद में उसने माफी मांग ली और उसे फिर बहाल कर दिया गया।